हिमाचल प्रदेश में 18-44 साल के लोगों का वैक्सीन को लेकर इंतजार खत्म हो गया है हिमाचल में 17 मई से वैक्सीनिशन की प्रक्रियाश शुरू हो जाएगी वाईजीम जेरान ठाको ने कहा कि जिन लोगों ने पहले ही खुद को पंजिकरित करवा रखा है उन्हें सबसे पहले वैक्सीन लगाए जाएगी साथी सीएब ने जनता से अपील करते हुए कहा कि जिन लोगों को मैसेज आएगा केवल वही लोग वैक्सीन सेंटर जाए और कोविट नियमों का पालन करे कर निरने हमने लिया कि जो प्राइविटाइस हमारे कुछ ऐसे सेक्षिन है जो जिनका एक्सपोजर बहुत जादा होता है लोगों के बीच में जा करके अपनी सेवाइं दे रहे हैं जिसमें एचार टी सी के ड्राइवर्स हैं कंड़क्टर्स है और वेक्सिन के लिए उनको प्राइविटी देंगे उसमें अचार टी सी ड्राइवर्स कंड़क्टर्स हैं प्राइवेट ट्रक ऑपरेटर्स हैं वे ट्रक के ड्राइवर्स हैं और बसुन के ड्राइवर्स हैं और चंड़क्टर्स हैं और उसी तरह जो हम को भी ड्यूटी उनको भी प्राइविटी पर वैक्सिन उपलाप कराएंगे बैंक में बैंक बैंक बालों के हमको काफी लोगों से हम जे इस बात के लिए आगर आ रहा था कि भी बैंक के लोग सीधे जो है वो पबली कॉंटेक्ट में रहते हैं इस सूरत में वहां पर उनको जो हमारे करमचारी है उनको भी स्वाइब किया गया है और उसके बाद हमारा जो फूड एंड सीवर्य स्पलाइज और स्टाफ और टांसपोर्ट यह इनको भी हमने प्राइटाइज किया है और उसके साथ में कैमिस्ट लोकमित्रकेंडरा यह इनको वैक्सिनेशन के लिए ताकि यह जो वैक्सिन का विहान हमारा ठीक प्रकार से जो चल रहा है उसमें इनको प्राइज मिक्ता देख करके इनको वैक्सिन के मादेम से इस को भी के संक्र से इनको बचाने में हम प्रेतन कर रहे हैं एक और इंपॉर्टेंट चीज ज़ा हमने हमार्चल प्रदेश में तेह की है कि जो जितने भी हमारे हमकियर के और आईशुमान भारत के अंतर गड़ जो लोग कवर्ड कवर्ड है उनका जो है प्राइबेट हॉस्पिटल में भी उनके ट्रेटमेंट की विवस्ता जो है उस तरह से प्रियोफ कॉस्टोस में होगी और वो एक नई शुरुआत है नई एक पहला मने इस परकार से की है ताकि उन लोगों को मदद हो इस परकार से हो सके जहां तक कर्फियो के बारे में आपने जो बात कही है कर्फियो अभी तक शिमाचल परदेश में जो लागू हुआ है उसका इंपक्ट एक अच्छा इंपक्ट आया है और इंपक्ट के स मैं आप सब के माधियों से सांजा करना चाहूंगा यह है कि जो हमारी वैक्सिन जो आठारा से पैंताली साल के लिए उसमें वो वैक्सिन हमको आज वह है एक लाख साता हजार वैक्सिन उसमें हमको उपलब्द हो गई है और उसका रेजिट्रेशन का प्रोसेस मैंने आपको ब जरुआप कर रहें और पंदरागे तक हम इसकी सारी मॉडली disrespect कर रहें कि किस तरह से मैंनर में मैं जिस परकार से क्राउड की शेप में इसको मैनेज करने के लिए कटना ही आएगी इस परकार से रहेगा कि जिनका रेजिस्ट्रेशन हुआ है फर्स्ट कंफर सर्व मैंने पहले कह दिया और उसके बाद वहां जिसको मैसेज आए का वो जो है वो जो हमारा सेंटर होगा वेक्सिन सेंटर होगा वहां पर आकर के वे